हेलो बच्चो कैसे हो बढ़िया आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया तो देखो बच्चो आज हमें क्या पढ़ाई करनी हैं जहां आप unit number 7 को पूरा पढ़ सकते हो और अपने सुंदर से notes बना सकते हो जो exam में आपकी बहुत ज्यादे help करेंगे ठीक है बेटे तो आज का हमारा target क्या है आज हम बात करेंगे sulfuric अमल या sulfuric acid के बारे में जिसका अनुसूतर होता है H2SO4 और हमें sulfuric अमल बनाने की सीखनी है संपर्स प्रक्रम या संपर्क विधी के नाम से भी ये प्रसलित है इसे English में कहते हैं बेटे contact method या contact process और बहुत important question है और उसके बाद बेटे हम करेंगे हमारी book में जो हमारे topic से related NCRT के questions हैं उन questions को हम solve करेंगे ठीक है बेटे तो चलो बच्चो जल्दी से आज की पढ़ाई सुरू करते हैं तो बेटे आज हमें बात करनी है sulfuric amul या sulfuric acid के बारे में और आपको बेटे सब को पता है कि sulfuric amul का formula होता है या अनुसोत्र होता है H2SO4 क्या होता है बेटे H2SO4 होता है यह बात आपने पहले भी पढ़ रकी है ठीक है तो यहां हम बात करेंगे कि सल्फियूरिक अमल का और योगिक निर्मान हम किस तरीके से करते हैं क्योंकि किसी भी देश का विकास काफी हद तक निर्भर करता है कि उस देश में सल्फियूरिक अमल का प्रोडक्शन कितना जादे है क्योंकि सल्फियूरिक अमल दैनिक जीवन में बिटे बहुत जादे जरूरी पदार्थ या योगिक हो गया है किसी भी देश के विकास में सल्फियूरिक अमल के प्रोडक्शन का एक बड़ा हिस्सा है तो इस तरह हमें पता चलता है कि सल्फ्यूरिक अमल के उपर डिपेंड करता है कि वो देश कितنا जादे विकास करेगा वैसे तो किसी भी देश का विकास बहुत सारी चीजों पर निरभर करता है पर उनमें से एक बिटे सल्फ्यूरिक अमल भी है ये बात आपको समझनी चाहिए ठीक है तो हम देखेंगे कि सल्फियूरिक अमल का ओद्योगिक निर्मान हम किस तरीके से करते हैं और बिटे सल्फियूरिक अमल के अध्योगिक निर्मान की जो सबसे अच्छी विधी है उसे कहते हैं संसपर्स प्रकरम या फिर आप इसे कहते हो संपर्ख विधी ये संपर्ख विधी के नाम से जादे परचलीत है ठीक है इंग्लिस में इसे कहते हैं contact method क्या कहते हैं बिटे contact contact method आप इसे कह सकते हो तो संपर्ख विधी द्वारा यदि आपको H2SO4 का निर्मान करना है तो आप कौन-कौन से step follow करते हो उस बारे में हम बात करेंगे ठीक है बेटे तो आपको पता होना चाहिए कि यदि संपर्ख विधी द्वारा आपको H2SO4 का निर्मान करना हो तो इसके होते हैं बेटे तीन इस्टैप समपर्ख विधी द्वारा H2SO4 का निर्मान करना है इसमें जो सबसे पहला स्टैप होता है वह खता है कि या तो आप सल्फर ले लो और या फिर ले लो आप सल्फाइड आयस या तो आपके पास होना चाहिए सल्फर और या फिर आपके पास होना चाहिए सल्फर का सल्फाइड रूप में पाया जाने वाला कोई आयस ठीक है और इस आयस को आप क्या करोगे सल्फर या सल्फाइड आयस क समझां में यह प्राप्ट करना होती है वो तो सबसे पहले हमें यह इवाला इस ते फोलो करना होता है गज्यान से समझ पहले हमें चैलरने के सबसे पहले तो यह वाला स्टैप हमें फॉलो करना होता है नमबर दो दूसरा स्टैप दूसरे स्टैप में हम क्या करते हैं यह जो हमें एसो टू मिला है ना यह एसो टू का बिटे एसो थ्री में आक्सी करन करते हैं ध्यान से समझेंगे सब बच्चे एसो टू का एसो थ्री में क्या करते हैं आक्सी करन यह दूसरा स्टैप है जो हमें फॉलो करना होता है तो हम मा का आक्सिकरण करेंगे पर हमें यहां बात ध्यान रतनी होती है कि उत्प्रेरक प्रियोग करना पड़ता है वैनेडियम पेंटा ओक्साइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में क्या होता है कि एस सो टू जब ऑक्सीजन से रियक्षिन करता है तो यह बन जाता है एस सो थ्री और दो 6 और दो तिया 6 तो दूसरा स्टेप में हम क्या करते हैं SO2 का आक्सी करण कर देते हैं SO3 में और यहां हमें उत्प्रेरक्ष प्रियोग करना पड़ता है Venedium Penta Oxide V2O5 फिर उसके बाद क्या करते हैं कि यह जो हमें SO3 गैस मिलती है इस SO3 को हम H2SO4 में अवसोशित करते हैं जिसमें H2SO4 में तो SO3 को H2SO4 में अवसोशित करके किसमें अवसोशित करके OLEUM का निर्मान करते हैं OLEUM का फार्मूला होता है H2SO7 का निर्मान करते हैं ध्यान से समझेंगे सब बच्चे तो सबसे पहले हमने क्या करा है सबसे पहले हमने सलफर को जलाया है वायू में और उससे मिला हिया हमें SO2 गैस फिर हमने SO2 का आक्सी करन कर दिया है SO3 में फिर हम SO3 को अवसोशित किसमें करेंगे H2SO4 में अवसोशित करेंगे Concentrate H2SO4 है आप लिख सकते हो या Concentrate H2SO4 तो हमारे पास यह Concentrate H2SO4 है और इसमें हम अवसोशित कर रहे है किसे बैटे SO3 गैस को अवसोशित कर रहे हैं यानि कि H2SO4 में SO3 गैस को घोल रहे हैं ऐसा करने से क्या होता है Hydrogen कितने है देखो दो यह लिख दिए मैंने 2 Hydrogen Sulfur कितने है यह है Sulfur कितने बैटे 2 हैं देखो 2 है न तो यह लिख दिए Sulfur भी 2 Oxygen देखो 4 और 37 यह Oxygen साथ हैं देखो OLEUM कहते हैं इसे H2SO7 इसे कहते हैं बैटे OLEUM ठीक है वैसे कुछ बच्चे इसे Pyrosulfuric Acid भी कहते हैं तो यह जो OLEUM है अब आपके दिमाज में आ रहा होगा कि सर OLEUM हमने बना लिया और हम बनाना सीख रहे हैं H2SO4 तो S2SO4 तो सर इसमें कहीं भी नहीं बना है तो बैटे पता हम क्या करते हैं इस OLEUM को हम इकठा करते रहते हैं एक कंटेनर में बर्तन में और फिर हम क्या करते हैं कि यह जो OLEUM है न यह लिखरा में OLEUM हमारे पास जो OLEUM है H2S2O7 इस OLEUM में ज़रूरत के आनुसार आप मिलाते रहते हैं पानी क्या मिलाएंगे बैटे पानी मिलाएंगे हम और जब हम पानी मिलाएंगे तो क्या होगा बैटे तो बनेगा देखो कितने हैं 2 और 2 चार है तो क्या मैं ऐसे लिख सखता हूँ चार hydrogen को आप को खेंगी של सकते हैं sulfur कितने हैं? दो यह लिख दिया sulfur देखो 2 sulfur होगे oxygen कितने है? 7 और 4,8, कितने हैं? तो क्या मैं oxygen को ऐसे लिख सकता हूं? देखो 2,4,8 तो यह हमें sulfuric अमल मिलता रहता है क्या मिलता रहता है? Sulfuric अमल और बेटे आपकी नॉलिज के लिए एक बात बताऊं ये जो सेल्फियूरिक अमल है ये 96% से 98% सक सुधता वाला हमें प्राप्त होता है ये बात आपको ध्यान रखनी है तो ये तो हुआ इसका सिध्धान्त यानि कि एक्जाम में यदि आपसे कोई पूछ ले कि संस्पर्फ प्रकरम या संपर्ख विधी में हम किन चर्णों का प्रियोग करते हैं या हमारा सिध्धान्त क्या है इस विधी का तो सिध्धान्त में तो आप इतनी बात लिखोगे जो मैंने आपको सिखाई है बताओ समझ में आया है ये नहीं आया मिटे आपके आपके आपको क्या विनेडियम पेंटा उकसाइड उसके बाद S03 जो बनी हैं उसे हम अवशोशित करेंगे किसमें S2, S04 में उसे घोल लेंगे या अवशोशित करेंगे जिससे हमें मिलेगा ओलियम और फिर बिटे ओलियम के अंदर हम घोलते रहेंगे पानी और पानी घोलने से आपको मिलता रहेगा S2, S04 या Sulfuric Acid जितना प्रतिसत्ता का आपको चाहिए है उसके हिसाब से आप पानी उसमें घोलते रहोगे मिलते रहोगे ठीक है बिटे अब हम विधी की बात करेंगे आप जल्दी से स्क्रीन सॉट ले लो फिर विधी की बात करेंगे लेलिया बिटे स्क्रीन तॉट ठीक है तो बिटे अब हम बात कर लेते हैं कि हमारी जो संपर्क विधी है वो वास्तविक्ता में किस तरीके से काम करती है तो हम अब पूरी विधी के बारे में बात करेंगे ठीक है सामने बना रखा है बिटे मैंने एक डाइग्राम एक चीतर बना रखा है जिसे आप प्रवहा चीतर भी कह सकते हो और ध्यान से समझेंगे सब बच्चे बिल्कुल ध्यान से तयार है न सब देखो जरा ध्यान से सबसे पहले तो यदि एक्जाम में इस तरह का लॉंग क्योप्चन आ जाता है तो आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि हमें कितने चैंबर बनाने हैं आप उन्हें चैंबर भी कह सकते हो कक्ष भी कह सकते हो तावर भी कह सकते हो और इस्तंभ भी कह सकते हो इन सारी बातों का एक ही मतलब है आप कक्ष कह दो, चेंबर कह दो, टावर कह दो या स्तंब कह दो, एक ही बात होती है विटे तो हमें देखना है कि हमें बनाने है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 कितने चेंबर बनाए 8 तो हमें 8 बॉक्स बनाने हैं और 8 Box में से ध्यान रखना है कि पहला, दूसरा, तीसरा, चोथ्था, यह तो बड़े Box बनेंगे और फिर 2 छोटे Box और फिर बड़े Box यानि कि आपको ध्यान रखना है कि 5 वा और छटा 2 छोटे Box बनेंगे बाग की सब बड़े box बनेंगे 8 box बनाने हैं ये चीज़े आपको इसी तरीके से सीखनी चाहिए बिटे जिस्ते exam में कोई problem ना हो अब देखो सुनो आपको फिर पता होना चाहिए कि ये जितने भी box हमने बनाए है इनके हर एक chamber का क्या क्या नाम है देखो बिटे सबसे पहले को हम कहते है sulfur burner क्या कहते है sulfur burner दूसरा है धूल अवक्षेपक या इसे धूल कक्ष भी कह सकते हो तीसरा है बिटे धावन टावर धावन इस्तंब भी कह सकते हो धावन कक्ष भी कह सकते हो ठीक है फिर है सुसकन टावर या सुसकन कक्त के दो फिर आर्सेनिक सोधक है फिर परिक्षन बॉक्स है फिर संपर्क कक्त है फिर है अवशूशन इस्तंब ठीक है अब देखो क्या करना है हमें सबसे पहली बात मैं आपको बचाता हूँ कि सल्फर बरनर जो है उसमें भरा हुआ है सल्फर ये क्या रख रखा है सल्फर रख दो या कोई सल्फाइड अयस्क रख दो आपकी मर्जी यह है चाहे तो आप सल्फर रखो या फिर रखो कोई सल्फाइड अयस्क यानि ऐसा अयस् अब और को में कटे है इन्सकार करूं का शमपर्क कक्स बारे रखा है उत्परे रख वेनेडियम पेंटा ओक्साइड यहां इस जगह ठीक है और अवसोसन इस तंब में आप उपर से डाल रहे हो क्या उना कंशंट्रेट S2, SO4 का ववारा तो चलो समझते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं बिटे हमारे पाँ जो सलफर बर्नर है इस सलफर बर्नर में हम वायू यानि assassination गैस को भेजते हैं औक्सिजन गैस को जब भेजते हैं तो उमारे रखा होता है सलफर तो जब वो सलफर आसीजन के साथ क्रिया करता है जलता है तो बनता है सलफर बर्नर में क्या हुआ सलफर बर्नर में सलफर हम ने यह रख रखा है इसके अंदर और बेटे ऑक्सीजन गैस हम बाहर से प्रवाहित कर रहे हैं तो SO2 बन जाएगा और ये SO2 और ऑक्सीजन का मिस्रण बाहर निकलेगा और इस मिस्रण को हम प्रवाहित कर रहे हैं धूल अवक्षेपक में किसमें धूल अवक्षेपक में प्रवाइग कर रहे हैं धूल अवक्षेपक में पता क्या होता है बेटे धूल अवक्षेपक में होता है कि जब ये धूल ये जो गैस है गैस उपर की तरफ को उठेगी तो इस गैस ये मिस्रण में कुछ dust के particles भी होंगे धूल के कण भी होंगे तो यह जो भाप उपर से हम भेज रहे ना वो भाप धूल के कणों पर बैठ जाएगी ध्यान से समझेगे सब बच्चे भाप किसके उपर बैठ जाएगी धूल के कणों पर गैसी है मिस्रण में जो धूल के कण भारी होकर इस चेंबर के बॉटम में या तली में बैठने लग जाएगे ऐसे मतलब वो जो भाप है वो S02 और O2 पर कोई प्रभाव नहीं डालती है केवल धूल के कणों को भारी करकर नीचे वैठा जाएगी है तो गैसी हमिस्रण में से कौन अलग हुआ धूल के कण हुए बैठे अलग धूल के कण इसलिए मैंने निच्चे लिखा है माइनस माने अलग हो जाएगा धूल धूल अलग हो जाएगा इसलिए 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 कहते है धूल अवक्षेपक और भाप इसमें प्रवाइब करी तो धूल को यहां रिमूव कर दिया अब हमारे पास जो SO2 रोटू का गैस यह मिस्रण है उसे हमने कहां पहुचाया धावन टावर में या धावन कक्स में या धावन इस्तंभ में यहां क्या होगा बेटे यहां उपर से हम प्रवाइब कर रहे हैं H2O का फवारा जल का फवारा प्रवाइब कर रहे हैं निच्चे से गैस उपर उठेगी और उपर से जल का फवारा निच्चे आएगा देखो कुछ बच्चे कन्फ्यूज होते हैं कि यह तिज्जे पत्थर क बिटें ये Quad से पत्थर हैं ये पत्थर का जाल इसलिए बिचा रखा है क्योंकि गैस जब उपर की तरफ को उठेगी न तो इनके बीच में से होके जाएगी और पानी जब उपर से गिरेगा तो वो भी इनके बीच में से होके आएगा इस से फाइदा यह होगा कि जादे से ज जो असुद्धियां ऐसी हैं जो जल में गुलन्शील होती हैं वे असुद्धियां इस जल में घुलके निच्चे बैठ जाएंगी तो यहां जो निच्चे बैठेगा वो असुद्धियां बैठ जाएंगी कौन सी असुद्धियां जो असुद्धियां जल में गुलन्शील है कौन सी असुद्धियां विटे जो जल में घुलनशील हैं इसलिए हमने कहा इसे धावन टावर यानि कि गैसीय मिस्रण में से उन असुद्धियों को धो कर धावन करके अलग कर दिया गया है जो असुद्धियां जल में घुलनशील थी अब गैसिय मिश्रण कहा प्रवेश कर रहा देखो अब गैसिय मिश्रण प्रवेश करता है सुसकन टावर में सुसकन का मतलब ड्राई करना ड्रायर कह सकते हो आब इसे ड्रायर सुसकन टावर इसलिए प्रयोग किया गया क्योंकि अभी आपने गैसिय मिस्रण को पानी के अंदर से प्रवाइट किया है तो पक्की बात है इस गैसिय मिस्रण में कुछ नमी या कुछ जलवास्प भी आ गई होगी इसलिए हम अब इसे भेज रहे हैं सुसकन टावर में सुसकन टावर में क्या होता है इसे सुसक करते हैं ड्राई करते हैं और उसके लिए उपपर से गिराते हैं कंसेंट्रेट S2SO4 और निश्चे से गैस कंसेंट्रेट S2SO4 की एक खासियत होती है कि नमी को अवसोशित कर लेता है इस बात को दिमाग में घुसा लिए बेटे बिल्कुल अपने सांद्र S2SO4 के अंदर ये बहुत अच्छी खासियत है कि नमी को क्या कर लेता है एब्जॉर्ब कर लेता है और शोशित कर लेता है नमी को अलग कर देता है किसी भी पदार्थ से तो जब GASEore मिशनरं उपर की तरफ को उठेगा और Concentrate S2SO4 नीचे की तरफ को गिरेगा नमी को, निचरे लिख दिया मेंने सारी निचरे बैट जाएगी अब GASEO को प्रवाहित हम करेंगे, देखो GASEO कैसा हो गया सूस को हो गया, SO 2 और O2 का तो मिशनण है अब हम इसे प्रवाइ masc करेंगे अब यह आर्तेनिक सोधक पता क्या करता है वैटे इसके अंदर भ्रा होता है फेरिक हाइड्रोकसाइड हैं और फेरिक हाइड्रोकसाईड किसे अलग करता है आर्सेनिक आउकसाइड को अलग करता है तो यदि गैसिय मिस्रण में कोई आर्सेनिक आउकसाइड की असुद्धी है तो वो असुद्धी यहां अलग हो जाएगी आर्सेनिक आउकसाइड की असुद्धी देखो माइनस माने अलग हो जाएगी क्या उपस्तिते इसमें फैरिक हाइड्रोकसाइड आरसेनी के असुदी भी अलग कर दी अब गैसिय मिस्रण को हमने प्रवाइद करा परिक्सन बॉक्स में परिक्सन बॉक्स बिटे कुछ भी नहीं रियक्सन यहां होने वाली है यह तो केवल एक पारदर्सी बॉक्स है क्या है पिटे पारदर्सी बॉक्स और इस बॉक्स में आप क्या करोगे कि इस बॉक्स को आप ध्यान से देखते रहोगे कि क्या गैसिय मिस्रण में कुछ अतिरिक्त कर्ण हमें दिखाई तो नहीं दे रहे है आप देखोगे कि गैसिय मिसरण में कुछ extra particles तो नहीं प्रजेंट हैं तो यदि आपको गैसिय मिसरण यहां से गुजरतावा बिल्कुल साह दिखाई दे रहा है इसका मतलब हमारे यह सारे process ठीक ठाक संपन हो गए है जो सोधन का unit सा उसने ठीक काम किया है अब क्या होगा बिटे जब परिक्सरण बॉक्सें आपने चेक कर लिया फिर हम गैसिय मिसरण को कहा भेज़ेंगे हम भेज़ेंगे संपर्क कक्ष में कहां भेज़ेंगे बिटे संपर्क या contact chamber में संपर्क कक्ष में हमारा उतपरेरक भरा होगा vanadium pentauxide कौन सा उस परेरक? वेनेडियम पेंटा ओकसाइड उस परेरक भरा होगा इस जगह पे तो क्या होगा? कि यह जो SO2 और O2 गैस जा रही है वो वेनेडियम पेंटा ओकसाइड उस परेरक की उपस्तिटी में SO3 में बदल जाएगी यानि कि SO2 का आक्सिकरन हो जाएगा किसमें पिटे? SO3 में तो यहां से निकलेगी SO3 गैस अब इस SO3 गैस को हम भेज देंगे अवसोसन स्तंब में कहां भेज देंगे पिटे? अवसोसन स्तंब अवसोसन स्तंब में उपर से गिर रहा है कंसंट्रेट S2SO4 और निश्चे से कौन सी गैस है? SO3 तो SO3 गैस जब कंसंट्रेट S2SO4 के साथ रियक्षन करती है, मैंने अभी लिखाया पिछे आपको रियक्षन, तो क्या बनता है? H2S2O7 क्या बनता है? H2S2O7 जिसे आप कहते हो OLEUM ये OLEUM को हम बाहर निकालते रहेंगे, एक बड़े से बरतनिया कंटेनर में इकठा करते रहेंगे, और बिटे, इस OLEUM में पानी मिलाते रहेंगे और आपको मिलता रहेगा सांद्र H2SO4, जितनी सांद्र ताका आपको बनाना है उसके हिसाब से आप उसमें पानी मिला सकते हो, ठीक है बटे तो यदि exam में long question आया है, तो ये वाला आपको diagram ये चितर बनाना है और लिखना क्या है, ध्यान से देखेंगे सब बच्चे, कि विधी में जो सब से पहला step हमें लिखना है, number 1 number 1 तो आपको लिखना है बटे sulfur burner ध्यान से समझेंगे सब बच्चे, देखो मैंने वैसे समझा दिया, फिर भी लिखते वे आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा sulfur burner, ठीक है इसमें क्या करते हैं इसमें sulfur या तो आप sulfur को जलाओ और sulfur को नहीं जलाते हो तो आप sulfur के किसी आयस्क, जैसे मैं कहूँ iron sulfide ठीक है, iron pyrite भी गया सकते हो यह भी ले सकते हो iron pyrite को yu में जलाकर yu में जलाकर so2 प्राप्त करते हैं तो सर से पहले तो आपको ये काम करना है कि आप sulfur को जलाओगे और कौन सी गयस प्राप्त करोगे so2 गयस प्राप्त करोगे reaction आप लिख सकते हो s plus o2 is equal to so2 और यदि आपको ये वाला reaction नहीं लिखना है iron pyrite सा लिखना है तो वो भी लिख सकते हो 4 fcs2 plus 11 o2 देखो यहां भी तो हम oxygen के साथ ही करिया कर रहे हैं और यहां भी oxygen के साथ करिया कर रहे हैं तो बेटे यहां बनेगा 2 f2 o3 plus 8 s02 शाथ में क्या बनेगा plus 8 s02 यह चीज़े यहां बनेगी बेटे तो आपको पता होना चाहिए कि s02 gas यहां भी बनी है और यहां भी बनी है यदि यह वाला reaction आपको मुस्किल लग रहा है तो आप केवल एक्जाम में पहला reaction लिख सकते हो s plus o2 is equal to s02 तो यहां से निकली हमारी s02 gas और oxygen अब दूसरा चेंबर बताओ क्या है दूसरा चेंबर है बेटे धूल कक्ष यही तो है बेटे भाप द्वारा गैसिय मिश्रण में उपस्थित भाप द्वारा गैसिय मिश्रण में उपस्थित धूल के कणों को भारी करके नीचे बैठा दिया जाता है नीचे बैठा दिया जाता है तो यह करोगे बेटे आप धूल कक्ष ने अब मुझे यह बताओ धूल कक्ष के बाए नमबर तीन हम किस पर आया है नमबर तीन तीसरा है धावन टावर आप लिख सकते हो इसे धावन कक्ष लिख दो या धावन टावर लिख दो या धावन इस्तंभ लिख दो एक ही बात है धावन टावर या धावन कक्ष के बारे में बात कर रहे चलो इसमें क्या कर रहे हम जल के फुवारे द्वारा या जल द्वारा गैसिय मिस्रण में उपस्थित गुलंशील जल में गुलंशील अशुद्धियों को अलग कर लिया जाता है बताओ समझ में आ रहा है जो अशुद्धियों जल में गुलंशील होती है उन्हें अलग करेंगे हम किस के द्वारा धावन टावर के द्वारा और बेटे नंबर चार बताना क्या है नंबर चार एक दो तीन चार सुसकन टावर आप इसे सुसकन कक्स या सुसकन इस्तंभ भी लिख सकते हो बताओ सुसकन कक्स में उपर से क्या डाल रहे है तो हम लिखेंगे इसमें कंसेंट्रेट एस्टू एस्सो फोर द्वारा नमी को अवशोशित नमी को अवशोशित कर लिया जाता है तो बेटे यहां क्या अवशोशित होगी बेटे नमी नमी को अवशोशित करेंगे हम सुसकन टावर में अब मुझे एक बाद बताओ सुसकन टावर के बाद नमबर पांच में क्या आता है बताओ इसमें चितर में देखके नमबर पांच में है बेटे आरसेनिक सोधक इसमें फैरिक हाइड्रोकसाइड तो हम लिखेंगे इसमें फैरिक हाइड्रोकसाइड द्वारा किसे अलग कर रहे हैं आर्सेनिक आउकसाइड वो एस्टू ओ थ्री की अशुद्धी को अशुद्धी को अलग किया जाता है बताओ ये बार समझ में आई क्या आपके ठीक है बिटे अच्छा जल्दी से स्क्रीन सॉट लो फिर मैं अगले पॉइंट लिखवा रहा है इसी लिए लिए बिटे स्क्रीन सॉट ले लिया ठीक अब है बिटे हमारे पास परिक्षन बॉक्स क्या लिखा है मैंने परिक्षन बॉक्स बिटे आपको पता है कि ये परिक्षन बॉक्स क्या होता है यह एक पारदर्सी बॉक्स होता है पारदर्सी बॉक्स होता है जिसमें देखकर इसमें आप देखते रहोगे जिसमें देखकर गैस की गैस की यानि गैस की यह मितने जो है गैस की सुद्धता की गैस की सुद्धता की क्या की जाती है जाच की जाती है गैस की सुद्धता की जाच की जाती है यह है बेटे अब बताओ उसके बाद क्या आता है परिक्षन बॉक्स के बाद नमबर साथ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ संपर्क कक्ष क्या है पेटे संपर्क कक्ष है यह लिख दिया संपर्क कक्ष या कॉंटेक्ट चेंबर संपर्क कक्ष में क्या होगा बताओ संपर्क कक्ष में हमारे पास जो गैस है उसका आक्सिकरण होगा क्या होगा बिटे आक्सिकरण अच्छा आपको एक बाद बताओं इस संपर कक्स को कुछ बच्चे कुछ बच्चे बिटे इसे उत्प्रेर की ये परिवर्तक भी कहते हैं कुछ बच्चे इसे कहते हैं उत्प्रेर की है परिवर्तक तो इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना चीए कुछ भी आप कुछ भी कह सकते हो इसमें डेखो इसमें क्या हुआ यह हुआ एसी में इसमें एस सो टू का वी टू ओ फाइव उत्प्रेर की उत्प्रेर की उपस्थिती में किसमें आक्सी करण हो रहा SO3 में आक्सी करण हो जाता है और बेटे आप reaction भी लिख सकते हो यह वाली लिख सकते हो 2SO2 प्लस O2 is equal to 2SO3 और यहां arrow के उपर आपको दिखाना है V2O5 अब हम आगे अपने last chamber पे number 8 number 8 क्या है देखो अवसोशन स्तंब है हम लिखेंगे अवसोशन स्तंब के बारे में अवसोशन स्तंब या अवसोशन टावर या अवसोशन कक्स कुछ भी कह सकते हो आप तो आपको अब कौन सी कैस मिलगी SO3 अब क्या होता है कि इसमें SO3 का अवसोशन SO3 को किसमें गोल रहे बताओ कंसेंट्रेट H2SO4 में करके कंसेंट्रेट H2SO4 में कर रहे न क्या बनता है ओलियम ओलियम का फार्मूला होता है H2SO7 बनाया जाता है ठीक है बिटे कैसे बनाया जाता है देख लो यह हमारे पास है H2SO4 और हमने इसमें अवसोशन दीद करा SO3 गैस को क्या होगा बताओ H तो 2 है S भी तो 2 होगे एक और एक 2 और ऑक्सिजन कितने होगे 7 4 और 3 7 यह बन गया आपका ओलियम अब आप क्या करोगे बताओ अच्छा क्या करोगे बताओ अब आप ओलियम में ओलियम में जल मिलाकर ओलियम में क्या मिलाओगे बिटे जल ओलियम में जल मिलाकर इसे H2SO4 में बदल लेते हैं जितना चाहिए उतना H2SO4 बनाते रहो आप जैसे OLEUM है H2S2O7 इसमें आप पानी बिलाओ H2O पानी बिलाओंजे से क्या होगा देखो कितने H है 4 तो मैं लिख सकता हूँ ये 4 H लिख दिया है सल्फर कितने है 2 ये लिख दिये 2 सल्फर देखो 2 सल्फर ऑक्सीजन कितने है 7 और 1 आठ ये लिख दिया 8 ऑक्सीजन 2 चोक आठ तो H2SO4 मिलेगा बस आपको ये ध्यान रखना है कि 96 से 98% तक का आपको H2SO4 इससे मिल जाता है ठीक है बटे तो आपको समझ में तो आया होगा method क्या है कि इस तरीके सा काम करता है जल्दी से बटे अच्छा screen सोट लो फिर आम अगली बात करेंगे screen सोट लो बटे ले लिया screen सोट ठीक चलो बटे अब बात करते हैं की who is aury 멋있问 कॉन खेंल कोन कौन से बहुत इक गूंड यह जिनका हमें अध्यन करना हे ठीच यह कि अदियान से देखेंगे सब बहुत aan 무었 लिंग गाया तरफियों इन तेल जैसा, तो हम लिखेंगे तेलिये, तेलिये द्रव होता है, क्या होता है बिटे, तेलिये द्रव, यानि ओईली लिक्विड, एक तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, और दूसरी बात important है, जरा ध्यान से समझेंगे दूसरी बात को, मालो आपके पास एक बरतन है, इस त concentrate S2SO4 मानलो आपने इसमें भरता है, सांदर सल्फ्यूरिक अमल, और मैं आपको कह रहा हूँ कि इस सांदर सल्फ्यूरिक अमल को आपको करना है तनू, डाइल्यूट करना है, तो तनू करने के लिए आप क्या करोगे, आप इसमें मिलाओगे पानी, पानी मिलाओगे ना, ज जल मिलाते हो, तो क्या होता है, कि concentrate S2SO4 जल के साथ बहुत तेजी से अभिकरिया करता है, और इस अभिकरिया में निकलती है बहुत ज़्यादे उश्मा, हीट निकलती है बहुत ज़्यादे, और वो जो बिटे बहुत ज़्यादे उश्मा निकलती है, वो इतनी ज़्यादे जाता है होती है कि विस्फोर्ट हो जाता है विस्फोर्ट होने से क्या होता है यह बरतन तो तूठी जाएगा जो आदभी प्रैक्टिकल कर रहा होगा यानि कि कंसंट्रेट S2 Epsopore को जो डाइल्यूट करने के लिए उसमें पानी मिला रहा होगा उसके भी बहुत जादे हानी उसे पहुच सकती है इसलिए आपको यह ध्यान रखना है कि कभी भी सांद्र सल्फ्यूरी कमल को तनू करने के लिए उसमें जल नहीं मिलाना है क्योंकि यह अभीकरिया तीवर गती से होती है और बिटे उसमाक शेपी अभीकरिया है हीट बहुत जादे निकलती है और इतना हीट निकलता है कि बिस्पोर्ट हो जाता है इसलिए कभी भी कंसंट्रेट S2-S4 में आप पानी नहीं मिलाओगे अब आपके दिमाग में सवाल आता है कि सर यदि कंसंट्रेट S2-S4 में हम पानी नहीं मिलाएंगे तो हम S2-S4 को डाइल्यूट कैसे करेंगे तनू कैसे करें पर एक सर्थ है यह पानी जो है एक ठंडा होना चाहिए अधिक मात्रा में तो होना ही चाहिए और ठंडा होना चाहिए ठंडा हो और अधिक मात्रा में हो इस तरहे आप पानी को एक बड़े बरतन मिलोगे और बैटे उस पानी में मिलाओगे Concentrate S2SO4 क्या मिलाओगे Concentrate S2SO4 बूंद बूंद करके थोड़ा-थोड़ा मिलाओगे और इसे हिलापते रहोगे ऐसा करने से क्या होगा जब आप थोड़ा-थोड़ा मिलाओगे तो reaction जादे मातरा में नहीं होगी heat तो अब भी निकलेगी पर आपने पानी बहुत जादे मातरा में ले रखता है और ठंडा ले रखता है और आपको पताए कि जलगी विसिस्ट उत्मा होती है बहुत अधिक फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा तो जल इतनी उश्मा को तो अपने अंदर सहेज सकता है वहाँ प्रॉबलम नहीं आएगी तो इसलिए आपको सांदर S2SO4 में पानी नहीं मिलाना है पानी में सांदर S2SO4 मिलाना है थोड़ा थोड़ा मिलाना है बूंद बूंद करके मिलाना है ठंडे पानी में जादे पानी में मिलाना है और उसे हिलाबते रहना है इस तरीके से आप इसका dilution करोगे समझ में आई बात तो अब इस बात को आपको ध्यान रखना है तो हम लिखेंगे कि concentrate H2SO4 में जल मिलाने पर एक उस्माक शेपी यानि जिसमें उस्मा निकलती हो एक उस्माक शेपी अभीकरिया संपन होती है जिसमें बहुत अधिक मास्त्रा में जिसमें बहुत अधिक मात्रा में उस्मा निकलने के कारण क्या हो सकता है बताओ विसफोर्ट भी हो सकता है आते हैं तनू करण के लिए तनू करण तो समझरें आप डाइल्यूशन तंसंट्रेट को डाइल्यूट में कनवर्ट करना हो सांद्र को तनू में बदलना हो अधिक तनू करण के लिए सांद्र एस्टू एस्टो फोर में जल नहीं मिलाना चाहिए ठीक है बटे मदल सांद्र एस्टू एस्टो फोर में पानी नहीं मिलाना चाहिए अपी तू थंडे जल को थंडे जल को अधिक मात्रा में लेकर जैसे यहां करांगे थंडे जल को अधिक मात्रा में लेकर थंडे जल को अधिक मात्रा में लेकर उसमें धीरे धीरे उसमें धीरे धीरे क्या मिलाना चाहिए कंसेंट्रेट एस्टू एस्टू एस्टो फोर मिलाना चाहिए तथा उसे हिलाते रहना चाहिए बस यह चीज आपको ध्यान रखनी है क्योंकि पेपर में यह क्योफ्चन बेटे बहुत ज्यादे पुछा जाता है ध्यान रखोगे न तब इस क्योफ्चन को बेटे बिलकुल ध्यान रखना है आपको अच्याई को और बताता हूं बहुत अच्छी वाद नबर तीन पैटे एस्टू एस्टू फोर जो हुता है हुटा है उसमें बनते हैं हाइड्रोजन बांड एस्टू एससती了吧 के अण्वों के बीच हाइड्रोजन bond बनने के कारण क्या प्रभाव कड़ता है hydrogen bond बनने के कारण बैटे S2S4 का कुथनांक जितना होना सैए उससे अधीक होता है बैटे यानी आवशक्ता से अधीक और कितना होता है वो होता है बैटे 611 केल्विन के लगवग यह चीज आपको ध्यान रखनी है, पेपर में क्योश्चन आ सकता है कि H2SO4 जो है उसका क्वथनांक होना तो चाहिए था कम पर जितना होना चाहिए था उससे अधिक क्यों होता है, यानि कि 611 केल्विन क्यों होता है H2SO4 का क्वथनांक, तो आप सिंपल सा अंसर दोगे, क्योंकि H2SO4 में पत्त में बंदे रहते हैं उन हाइड्रोजन बॉंड के कारण और वह आसाननी से वास्पित नहीं हो सकता है कौन बेटे एस टुएस अच्छा जलदी से स्क्रीन सौट लो फिर रासाइनिक गुणों के बारे में सीख रहे चलो इस प्रकरती में आपको ध्यान रखना है कि मानलों आपके पास С2So4 है, Sulfuric Acid है आपके पास और आपने क्या कराए Sulfural Acid को घोल दिया है पानी में किस में गнов दिया है पानी में घोल दिया है तो पानी में घोलने से क्या होता है पानी में घोलने से 100 बनता है H3O positive ion जिसे आप कहते हो हाइडरो Nium ion, देखो इसने H positive दिया है इसे, जब H positive इसे दिया है तो H3O तो बनेगा इपर positive charge भी तो आ जाएगा इसे उपर और साथ में क्या बनता है बिटे यहां क्या बचा बताओ H तो एक ही बचा HSO4 negative तो पहला step तो यह होता है और दूसरा step क्या होता है बिटे दूसरा step यह होता है कि यह जो HSO4 negative है यह भी तो जल के साथ क्रिया करेगा बिटे और जल के साथ क्रिया करके यह क्या करेगा यह भी अपना S positive आइं इसे देगा और यहां फिर दूबारे से बनेगा S3O positive प्लस साथ में यहां क्या बनेगा HSO4 के उपर आ जाएंगे दो इकाई रिन आवे पर बिटे बात यहां तक ही सीमित नहीं है असली बात तो अब start होगी आपको यह बात तो पता चल गई है कि जब भी आप S2SO4 को पानी में घोलते हो तो hydronium iron बनते हैं और बिटे यह hydronium iron ही हमें इसपस्ट कराते हैं या सिद करते हैं कि S2SO4 एक अमल है ठीक है बिटे अब देखो जो हमारा पहला step हुआ है उस पहले step के लिए बिटे यहां K1 यदी मैं लिखू तो K1 का मान बड़ा होता है 10 से यानि कि इसका जो वियोजन इस्थिरांग है वो बिटे 10 से बड़ा मान है और यदी दूसरे reaction की बात करूँ मैं बिटे तो दूसरे reaction में जो K का मान होता है दूसरे step में वो लगभग कितना होता है लगभग होता है 1.2 गुण 10 की घात माइनस 2 1.2 गुण 10 की घात माइनस 2 अब देखो दुन्नों में कितना अंतर है दुन्नों में इतना अंतर आपको नज़ा आदा बताओ इसका मान तो 10 से भी जाद है और इसका मान जो है एक से भी कितना कम है 10 की घात माइनस 2 है तो 0.2 अंकी धर सरकेगा यानि 0.01 के लगभग है तो इस इस फिरांक K के मान से हमें पता क्या पता चला है हमें यूँ पता चला है कि पहले रियक्षन के होने की पॉसिबिलिटी ज़ादे है यानि कि यदि आप S2-S4 को कहीं भी जली अविलियन में चेक करोगे न तो आपको ये वाले आयन ज़ादे नजर आएंगे इन के मुकाबले मतलब आपको HSO4 नेगेटिव आयन ज़ादे दिखाई देगा या H2SO4 के जली अविलियन में HSO4 नेगेटिव आयन अधिक मिलते हैं और ये ना के बराबर मिलते हैं सलफेट आयन अब कुछ बच्चे सोच रहोंगे कि सर आखिरकार इसका कारण क्या है मतलब ऐसा क्यों होता है आपने जो है पहला रियक्षन लिख दिया दूसरा रियक्षन लिख दिया पहले रियक्षन के लिए आपने इस्ठिरांक निकाल दिया जिसका मान 10 से बड़ा है दूसरे रियक्षन के लिए constant निकालना तो उसका मान तो एक से भी बहुत छोटा है 0.01 के लगबग है मतलब आफिरकार इसका वेग इस्थिनांक अधिक क्यों आया और इसका कम क्यों आया इसका कारण क्या है इसका कारण पता क्या है बेटे इसका कारण है यह जो आपके पास आयन है न वेटे अनूनाद दिखाता है वेटे आनूनाद और जब कोई योगिक या अनू या कोई भी इसपिसीज़ चाहे वो आयन हो अनूनाद दिखाती है न वेटे तो उसका स्थाइट वो बढ़ जाता है उसकी stability बढ़ जाती है और जब किसी का स्थाइट वो बढ़ेगा या stability बढ़ेगी तो उसकी reactivity घटेगी यानि उसकी करियासीलता कम होगी वो स्थाइट तो होगा जादे जो अनुनाद दिखा रहा होगा वो जादे स्थाइट होगा और करियाशील होगा वो कम तो यह इस्ठाई बहुत ज़्यादे है अनुनाथ दिखाने के कारण और जिए ज़्यादे इस्ठाई है तो कम करियाशील है और कम करियाशील है जभी तो पानी से कम reaction करके यह product बनाएगा इसका मतलब पहला reaction आपको ज़्यादे मात्रा में दिखाई देगा और जो S2SO4 है वो पहले reaction के form में उसके iron आपको सबसे ज़ादे पानी के अंदर ये वाले मिलेगे तो हमें पता चल गया कि हमें यहां से एक बात पता चली हमें अमलिय प्रकर्सी तो पता चली कि उसने S3O positive iron दिये हैं पर बेटे एक बात और पता चली है एक बात ये पता चली है कि ये जो S2SO4 है ना बेटे ये S2SO4 अधिकतर कौन से iron के रूप में पाये जाता है S2SO4 अधिकतर S3O positive वे HSO4 negative iron के रूप में पाया जाता है जली ये विलियन की बात कर रहा है या इस रूप में उपस्थित होता है या इन ironों में तूटता है कैसे भी लिख सकते हो आपकी मर्जी है इसका कारण पता क्या है क्योंकि मैं लिख दूँ या क्योंकि लिख दिया है क्योंकि HSO4 negative iron अनुनादी इस्थाईत्व दिखाता है इसका मतलब आप समझते हो इसका मतलब है कि ये जब अनुनाद दिखाएगा तो अनुनाद दिखाने के कारण ये हो जाएगा क्या इस्थाई हो जाएगा और इस्थाई हो जाएगा तो वो reaction अगली बार वो reaction नहीं करेगा मुस्किल जगरेगा बताओ ये बात आपकी समझ में आ रही है या नहीं आ रही है आनी चाहिए विट्टे क्योंकि एक्जाम में यह आएगी बात ध्यान रखना है आपको कि यह वाला रियक्षन ज्यादे पॉसिबिलिटी है इसी पॉसिबिलिटी नहीं है ठीक ह अच्छा चलो दूसरा रासा इनी गुण देख रहे पहला तो हमने देख लिया अमलिय प्रकर्टी अमलिय प्रकर्टी में हमें और भी बहुत सारी बात सीखने को मिली है अमलिय प्रकर्टी इस पॉस्ट हुई है कि इसने दिये है एस्प्रियो पॉजेटीव आयन ठीक है ब वाश्य थीन हेरी H2S4 से आप अधिक वाश्पसील का निर्मान भी कर सकते हो एसे acid का निर्मान कर सकते हो जो बहुत ज्यादे वाश्पसील होते हैं। क्यों थीक है, कैसे कर सकते हो देखो? मान लो, आप के पास किसी धातू का है है, nd है एक्स का मतलब तो आप समझते हो एक्स यहां म का मतलब पता क्या है मे तीए L alors एक्स का मतलब है हेलोजन पता है ने हैलोजन का जैसे stlcr आई मैंने सिखाया था ना फूल कली पहार आही सिखाया थह ने जैसे पर गया तो मैं आपको कह रहा कि मालों आपके पास मेटल का कोई हैलाइड है धातु का कोई हैलाइड है दो अनू लिए और इसका रियक्शन हम कर रहें बिटे एच्टू एस्टो फॉर के साथ मैं ने एस टूइटल कि फॉर की तो अइसा करने से पता क्या हुता है यहांसे तो हैलोजन परमाणू और यहांसे हांसे फ्रमाणू वेर्य फोने पताओ हमारे पास उख एकक का आ सकता है जैसे HF, STL, HBR, HI, इन वैसे STL का नाम तो आपने सुनाई है hydrogen chloride, अब बताओ क्या बचा, M metal के कितने परमानूं बचे 2, M2, एक बचा SO4, तो metal का sulfate वाला लवन बनेगा साथ में, ये reaction आपको ध्यान रखनी है, और इसमें ये बात भी ध्यान रखनी है, कि इस reaction का M ज लिखवाईन में अभी, और हैलोजन आपको पता ही है, ये लिखे वे हैलोजन सारे, ठीक है बचे, तो ये आपको एक रासाइनिक गुण ये भी ध्यान रखना है, और तीसरे नंबर पे जो हम पढ़ेंगे रासाइनिक गुण, वो बहुत important है, और अब हम पढ़ेंगे बच बैटे निर्जली करण, क्या पढ़ेंगे बैटे, निर्जली करण, निर्जली करण को आप dehydration भी कह सकते हो, dehydration, तो यदि आपके पास कोई कार्बनिक पदार्थ है न, और उस कार्बनिक पदार्थ का आपने reaction कर दिया, concentrate S2SO4 के साथ, तो उस कार्बनिक पदार्थ में से क् निकल जाती है, नमी, पानी, जल, निकल जाता है, और इस क्रिया को कहते हैं निर्जली करण, जैसे मैं कुछ example दे रहा, अच्छे अच्छे से माल लो, हमारे पास ये एक acid है, इस acid को बेटे हम कहते हैं, formic acid, क्या कहते हैं, formic acid, organic chemistry में तो मैं सिखाऊंगा इस सब को आपको, यदि आप इस formic acid को गरम कर दोगे, concentrate S2SO4 के साथ, ध्यान से समझे हो, यदि आप formic acid को concentrate S2SO4 के साथ गरम कर दोगे, तो बेटे, यहां से तो निकलेगा H, और यहां से निकलेगा OH, ध्यान से समझो, एक तो H निकलेगा, और एक निकलेगा OH, यानि कि, यहां पर निकलेगा बिटे S2O, पानी अलग कर दिया और पानी अलग करके यहां कौन सी गैस बची कार्बन मोनो ओक्साइड गैस तो इसका मतलब फॉर्मिक एसिड को यदि आप कंसंट्रेट S2SO4 के साथ गर्म करते हो तो पानी अलग हो जाता है और कार्बन मोनो ओक्साइड गैस क्या है ओक्सेलिक एसिड है यदि आप इस ओक्सेलिक एसिड को गर्म करते हो कंसंट्रेट S2SO4 के साथ सांद्र सल्फियूरी कमल के साथ तो यहां भी पानी निकलेगा एक तरफ से H और एक तरफ से OS इस तरह निकल जाएगा यह लिख दिया मैंने चाहे तो तीर के निच्चे लिख दो यहां लिख दो S2O निकला है और S2O के साथ और क्या बना है देखो वेटे उपर कौन सी गैस बनी है उपर बनी है CO2 और निच्चे कौन सी गैस बनी है CO, कार्बन मोनोकसाइड तो carbon dioxide और carbon monoxide दोनों gas बनती है चलो अच्छा एक reaction और देख लो मालो आपने क्या करा आपने एक बरतन में चिन्डी ले ली चिन्डी चिन्डी कह दो क्या कह सकते हो सुगर कह सकते हो, सुक्रोज कह सकते हो मैं लिख दूँ यहां सुक्रोज है सुक्रोज कह दो या सुगर कह दो आपकी मर्जी है या शक्कर कह दो और आपने इसे गरम कर दिया concentrate S2SO4 के साथ तो क्या होगा कि concentrate S2SO4 इसमें से भी क्या करेगा पानी को अलग कर देगा 11 जल के अनू निकलेंगे इसमें से बहार देख को 11 दूनी बाई 22 ही तो है hydrogen और oxygen कितने है 11 11 ही तो है oxygen अब क्या बचा है यहां तो बेटे carbon बचा इसका मतलब यहां बचेगा 12 carbon और आपकी चिन्नी हो जाएगी काली या शक्कर कैसी हो जाएगी काली हो जाएगी क्योंकि वहाँ बचा है केवल और केवल carbon तो यह reaction आपको समझने चाहिए बेटे हर एक हालत में जल्दी से screen sort लो फिर अगले गून पढ़ रहे चलो ले लिया बेटे screen sort ठीक अब हमें पढ़ना है बेटे कि यह जो आपका S2SO4 है यह बेटे आकसी कारक की तरह भी कारिय करता है कैसे करता है देखेंगे सब हमने heading लिखा है आकसी कारक मानलो आपके पास copper धातू है और copper धातू पर आप reaction कर रहे हो S2SO4 की मानलो concentrate S2SO4 का हम तामबे पर या copper धातू पर reaction कर रहे है concentrate S2SO4 है बेटे मैं bracket में लिह रहा concentrate तो अईसा करने से क्या होता है कि यहां से तो निकलेगा copper ध्यान से समझेगेे यह तो निकला copper और यह निकला आपका 지ल्फेट क्या बन गया बेटे बताओ copper sulfate यहां लिखुआ में copper sulfate बना है द्यान से समझेगे यहां क्या बचा ESO4 तो में लिए दिया दो बचे हैं हमारे पास oxygen और वेटे hydrogen कितने बचे हैं चार तो क्या मैं चार hydrogen को ऐसे लिख सकता हूं देखे जरा दो दुनी चार hydrogen और दो oxygen तो इस तरीके से copper का और यहां किकीमिकल रियक्षन में किसी पदार्थ की आक्षिकर्ण संक्या बढ़ती है तो समझु उससा आक्षिकर्ण हो रहा है तो आपको ध्यान रखना है कि आक्षिकर्ण की अभीकरिया में आपको एसोटू गयस और वाटर निकालना है। ये چीज ध्यान रखनी है। जैसे चलो धातू के अलावा आप एक धातू Sulfur को ले लो। और हमें Sulfur का रियक्षन कराना है a dear Sulfuric Acid के साथ। गंधक का रियक्षन गंधक के अमिल के साथ कराना है। तो क्या होगा बेटें एक so2 यहां से निकली दो कि अपने अक्सीजेशन बचे दो और और दो यहां बचे चार उक्सीजन चार में से क्या दो ऑक्सीजन इसके साथ किरिया करके SO2 नहीं बना सकते हैं भई 1 SO2, 2 SO2 ठीक है पर यहां अभी तो 2 यहां बच रहे हैं 2 यहां बच रहे हैं ऑक्सिजन क्या? उन में से 2 ऑक्सिजन इस से जरिया करके SO2 नहीं बना सकते हैं बनाएंगे तो SO2 1, 2 और 1 यहां बनी 3 SO2 गैस बनेंगी अब बताओ हाइड्रोजन कितने हैं? 4 यह लिख दिये 4 हाइड्रोजन और ऑक्सिजन कितनी बच रहे हैं? 2 बच रहे हैं तो 2 ऑक्सिजन यही तो इस तरह का रियक्षन होगा बेटे सल्फर के साथ और यदि मैं आपको कहूं कि चलो यार कार्बन के साथ भी रियक्षन करते हैं तो कार्बन के साथ जब आप S2SO4 का रियक्षन करोगे मैं जो S2SO4 को दो बार लिख रहा हूं आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो 2 S2SO4 2 S2SO4 ऐसे भी लिख सकते हो ठीक है वेटे? 1 S02 यहां से निख लिख लिख 2 S02 ठीक है? अब ऑक्सिजन कोई से भी 2 ऑक्सिजन इन 4 हाइडरोजन से करिया करके 2 बना लेंगे जल के अनू अब बताओ क्या बचा? कितने ऑक्सिजन बचे हैं? आप कहोगे कि 2 बचे और 1 कार्बन है तो 1 कार्बन जब 2 ऑक्सिजन से करिया करेगा तो CO2 गैस बनेगी बस आपको ध्यान रखना है कि Sulfuric Acid किसी भी धातू या एधातू से जब reaction करता है तो CO2 गैस जरूर बनती है और पानी जरूर बनता है साथ में जो बनेगा वो बनता रहेगा उसे आप बनाई दोगे जो बच्चेगा अब हम चलो इसके उपियोग की बात करते हैं कि Sulfuri कमलका दैनिक जीवन में कहां कहां उपियोग है उपियोग में बेटे सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है कि उर्वरकों के निर्माण में उर्वरक तो आप समझते हो उर्वरक कैसे हैं बेटे रासाइनी खाद को तो एक तो इसका उपियोग है उर्वरकों के निर्माण में बहुत सारे उर्वरक ऐसे हैं जो S2, S4 से बनाई जाते हैं ठीक है जैसे मैं आपको कहूं कि चलो ammonium sulfate की बात कर रहे हैं ammonium sulfate ammonium sulfate एक ऐसा उर्वरक है जो sulfuric acid द्वारा बनाया जाता है और बेटे एक उर्वरक बहुत ज़्यादे famous है उसे कहते हैं super phosphate super phosphate ये super phosphate भी बेटे H2SO4 से ही बनाया जाता है ये ध्यान रखना है आपको और बेटे एक और बहुत बढ़िया बात बताओं एक इसका उप्योग है petroleum के सोधन में जो petroleum होता है ने जिसे आप कहते हो कच्चा तेल या चट्टानी तेल उसके सोधन में भी हम H2SO4 का प्रियोग करते हैं ये बात आपको पता होनी चाहिए कि petroleum के सोधन में भी हम इसका उप्योग करते हैं और बेटे एक बात और बताता हूं कि अप मार्जक के रूप में भी इसका प्रियोग करते हैं अप मार्जक उद्योग में लिख दो अप मार्जक बनाने की जो factory या होती है उनमें भी S2SO4 का प्रियोग किया जाता है ठीक है बेटे अच्छा S2SO4 का प्रियोग बेटे धातू कर्म में भी करते हैं धातू कर्म वाला पार्ट तो पढ़ दिया आपका बैटलर जी आपने पढ़ दिया ना अच्छा एक आपके घरों में रखा होगा inverter का बैटरा जीसे आप कहते हो सीसा संचायक सैल या लेड इस्टोरेज बैटरी तो संचायक बैटरी में जो एसिड डलता है वो बेटे सलफ्यूरिक एसिड ही होता है ये बात आपको ध्यान रखनी है और एक उप्योग ऐसा है जि प्रियोग शाना में अभी कर्मक के रूप में फिर कोस्टिन करेंगे कुछ अच्छे अच्छे बी ले लिया बैटे स्क्रीन अच्छे दीग हो बीटे उधारन तो कैलसियम फ्लोराइड में यदि H2SO4 मिलाओगे तो क्या बनेगा कैलसियम सलफेट और 2HF ये रियक्षन मैंने कराई थी इसमें मैंने हेडिंग लिखाया था कि अधिक वास्तिसील अमलों का निर्मान उसमें आप देख सकते हो हमने M की जगा लिखा है कैलसियम ठीक है बेटे और नमबर दो है SO3 गैस को पानी में प्रवाहिस किया जाता है तो बेटे यदि एक बरतन में पानी लोगे और उसमें SO3 गैस आप प्रवाहिस करोगे तो दो हाइडरोजन है ठीक है सल्फर एक है इधर भी एक है ऑक्सिजन तीन और एक चार ये चार ऑक्सिजन तो बेटे सल्फियूरिक अमल बन जाता है क्या बन जाता है S2SO4 अब पाठे नहीत का तेईसवा क्योशन है उन तीन अक्षेत्रों का उल्लेट कीजिए जिन में S2SO4 का महतुपूर्ण भूमी का निवाता है जिसमें S2SO4 एक महतुपूर्ण भूमी का निवाता है तो बेटे यहां उत्तर में मैंने लिखा है उपियोग लिखने है हमें लिखने है S2SO4 के उपियोग और इन्होंने कहा है तीन अक्षेत्रों यानि कि कोई से तीन उप्योग आप लिख सकते हो अब पठे नहित का 24 वा के उस्तन जरा important है ध्यान से देखेंगे संस्पर्स प्रक्रम द्वारा S2SO4 की मात्रा में व्रद्धी करने के लिए आवस्चक परिस्थितियों का लिखिए कौन-कौन सी परिस्थितियां हमें चाहिए यदि आपको S2SO4 का जादे production करना है तो बेटे जब हम S2SO4 बनाते हैं तो S2SO4 के विधी में हमने लिखे हैं मुख्य रूप से 3 या 4 reaction लिखे हैं इसका मतलब S2SO4 का बनना कोई 4 लभीकरिया नहीं है वो एक जटी लभीकरिया है आपको पता है कि जटी लभीकरिया उन अभीकरियाओं को कहते हैं जिसमें एक से जादे पद होते हैं एक से जादे step होते हैं और हमें छाटना होता है उन पदों में से वो पद जिसका वेग सबसे कम होता है क्योंकि slowest step is the rate determining step सबसे धीमा पद या सबसे मंद पद ही वेग निर्धारक पद होता है यदि आपको selfuric acid जादे बनाना है उसका yield जादे चाहिए आपको आपको उसका उत्पादन जादे करना है तो आपको उन सारे steps में से वो step पकड़ना पड़ेगा जिसका speed slowest होए और उस speed का आपको उस reaction का उस step का आपको वेग बढ़ना पड़ेगा तो वो step होता है बिटे ये वाला कौन सा होता है कि जब SO2 का आक्सी करण होता है SO3 में ये slowest step है इसका मतलब यही rate determining step है और इसमें निकलती है उश्मा 196.6 किलो जूल परती मोल और उस परे रख प्रियोग होता है बनेडियम पेंटा उप्रेड तो हम उन सारे reactions को ना देखते हुए केवल इसी reaction पे focus करेंगे इसलिए focus करेंगे क्योंकि इस step का वेग सबसे कम है इसका speed सबसे कम है और किसी जटी लभीकरिया में जिस अभीकरिया का वेग पूरी जटी लभीकरिया का वेग उसी पदपर निर्भर करता है अब आजओ आप तो अधिक उत्पाजन के लिए नंबर एक सबसे पहले क्या इलाज करना पड़ेगा वेनेडियम पेंटा उपसाइड उत परे रख का प्रियोग करते हैं बी टू ओ फाइव यूज इसलिए ताप कैसा होना चाहिए निम्न ताप आपके पास होना चाहिए ठीक है बीटे और उच दाप का प्रियोग करते हैं क्योंकि आप देख रहे हो कि जब किसी रियक्षन में दाप बढ़ाये जाता है लाश अतालिये नियम से तो अभीकरिया का वेग उस दिसा में बढ अब इधर कितने अनू में दो और एक तीन और इधर कितने दो तो यदि रियक्षन इस तरफ को चलेगी तो ऊनू से दो हो रहे यानी घट रहे यदि इस रियक्षन पर आप जादे रखोगे तो रियक्षन का स्पीड इधर कोई ऐस्ट होगा यानि आइस से चाहिदे सब्सक्राइब देखो बेटे अब देखेंगे हम पाठ्थे नहीं इसमें है जल में एस्टू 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 पॉर के लिए के एटू बहुत छोटा है के एवन से क्यों है यह बात मैंने आपको समझाई थी और यह बताया था वी बहुत इंपोर्टेंट के उस्टन है आपको समझना पढ़ेगा देखो पहला इस्टेफ है एस तू एस सोफोर को जब पानी में घोल दोगे तो एस तरी यह पॉजिटी बनेगा और एच इस पॉर नेगटिव बनेगा इसके लिए कॉंस्टेंट है दस से इसका कारण क्या है कि यह जो एससोफोर नेगरेटीव आइन है जिसे आप कहते हो बाई सलफेट आएन या हाइड्रोजन सलफेट आइन ये आइन बेटे अनुनाद दिखाता है और अनुनाद दिखाने के कारण इसके अंदर आजाता है स्थाइट वह इस्टैबिलेटी आ जा होगा यह असाननी से इसलिए पहले आज टैप ही जादे अच्छा रहेगा जादे आपको देखने को मिलेगा अब अभ्यास का बीसवा देखो कौन से एरोसोल ओ-3 का शेय करते हैं जो उजोन की परत है उसे कौन-कौन सी चीज़े खतम करती है कौन-कौन से अच्छा एक्जामपल है ठीक है बटे देखो क्लोरो और फ्लोरो कारण दूसरा नाइट्रोजन के ऑसाइड जैसे एन्डो है एन्डो तुब है मैंने आपको बताया था कि सूपर सोनिक जो जैट होते हैं वे अपने अंदर से निकालते हैं एन्डो गैस उनके इंधन जलने के कारण और वो एन्डो गैस किसके साथ रियक्शन कर लाती है ओजोन के साथ और बना देती है एन्डो टू और ओजोन कंवर्ट हो जाता है ओटू में यह बात मैंने पढ़ाई थी जब ओजोन आपको पढ़ाया था याद होगा आपके फिर नंबर तीन सल्फर के ऑफसाइड बिटे जो सल्फर के ऑफसाइड हैं वे भी ओजोन की परत को नस्ट करते हैं जैसे एस तो टू एस तो थी आदी अभ्यात का 21 के उप्शन देखो कितना फस्क्लास है संसर्फ संसपर्स प्रकरम द्वारा एस्टू एस तो एसो फोर के उत्पादन का वर्णन कीजिए तो बि प्यारा प्यारा ऐसा रिजल्ट लाने के लिए अपना 12 क्लास में और कंपटिशन में ले लिए स्क्रीन सॉट ठीक है तो बच्चों मुझे उम्मीद है कि आज गर टॉपिक आपके समझ में आया होगा और आप अपने नोट्स बना भी रहे होंगे कुछ बच्चे तो ऐसे ह mental बनाते हैं जो साथ साथ में नोट बनाते हैं जब मैं बोलता हूं या लिखता हूं तभी लिखते रहते हैं ठीक है समझना भी बहुत जरूरी है पिट स्क्रीन सॉट लेकर जब वीडियो कम्पी तो जाता है फिर लिख लिया गरूं ठीक है बेटे जैसा आपको अच्छा लगे बस बेटे प्ले लिस्ट के अनुसारी अपनी पढ़ाई करो और अपने नोट्स बनाओ किसी भी टॉपिक को छोड़ना नहीं है कोई भी बच्चा सौट कट नहीं लेगा बिलकुल भी और पढ़ाई में जितनी मेहनत करोगे भवि चाल करोगे पढ़ाई में लेटे लेटे जितनी में खशंगाे और च crítो भी बच्चास है।